विश्मिलाई रह्मान रहीम, on the demand of दीपती भार्द्वाच प्राम विहार, एक differential calculus की problem है, expansion of function chapter से, expand cos x in power of x-5 by 4, यानि x में से अगर minus किया जारा है कोई constant value तो इसका मतलव समाल जीजिए कि हमें expansion Taylor series में मांगा जारा है, तो Taylor series से इस problem को साल करने के लिए सबसे पहले जिस function का भी हमें expansion करना है, उस function को cos x, उस function को fx के को लग देंगे, योगि हमारा function cos x था, अब इसका हम कई बार differentiation कर लेंगे, जब एक बार differentiation cos का करेंगे, तो इसका differentiation cos का differentiation minus sin x होता है, और जब दूसरी बार differentiation करेंगे, second derivative निकालेंगे, तो minus सो बहार और sin का differentiation cos x हो जाएगा, इसी देखर से हम जब थर्ड बार differentiation करेंगे, तो मैंनस बहार हो जाएगा, इस मैनस मानेस सिंटू, बलस का sin x हो जाएगा, अब इसका अगर हम फोर्थ बार differentiation करेंगे x का, कई बार differentiation करके रख लेंगे, साहन का differentiation cos x हो जाएगा, फिर इसके बाद हम यहां पर जिस spine पर यह देखिए X में कितना मैनस हो रहा पाइव फॉर और आए तो इस spine पर हम इन function की function की value और इन सारे derivative की value निकाल देंगे यानि हम put कर देंगे इसमें X जीगा पर पाइव फॉर रख देंगे तो function की value पाइव फॉर पर आ गई है cos पाइव फॉर जिसकी value होती है 1 by root 2 होती है इसके first derivative की value जो हम निकाल चुके हैं उपर जो आई थी minus के sine X तो X की जगा पर पाइव फॉर हमने रख दिया यानि X की जगा पर हम यहां पर पाइव फॉर रख देंगे तो minus 1 by root 2 value होती sine की value 1 by root 2 होती minus पहले से लगा हुआ था अब यहां पर second derivative की value निकालना जाते है 5 by 4, 4 तो हम जो second derivative उपर निकाल चुके हैं उसमें X की value 5 by 4 रख देंगे तो minus का cos 5 by 4 हो जाएगा और cos 5 by 4 की value वही होती है जो sine 5 by 4 की 45 की value होती है नहीं 1 by root 2 होती है तो अब third derivative की value भी हम इसी point पर निकाल लेंगे third derivative की value भी 5 by 4 पर निकाल लेंगे तो third derivative जो निकाला था हमने उपर आया था वो था sine X तो sine 5 by 4 हो जाएगे जिसकी value 1 by 1 root 2 के एककलो होती है यह अबने third derivative तो four derivative तक अभी अबने निकाला है तो उसकी value होगी यहां पर हम लिख देते हैं fourth derivative की value जो है वो इस 5 by 4 पर कितनी हो जाएगी तो आया था cos आया था cos X X की जगा पर 5 by 4 रखा है तो 1 by root 2 आया था अब इन यह सारी values हैं etc तो इनका use करेंगे जहां हम एक tailor series लग जाएगे तो 5 by 4 के लिए हम tailor series का use करेंगे यह आप लिखने हमने एग्जामिनेशन में using these values these values in tailor series tailor series tailor series में यह value का use करेंगे औफ एप एक्स अबाउट about X is equal to 5 by 4 यह 5 by 4 के about is function का जो expansion होगा तो लिख रहे हम यहाँ पर fx और f by 4 plus x minus का 5 by 4 और f dash 5 by 4 plus x minus 5 by 4 जोकि हम लोग जानते tailor series का जो formula होता है उसमें a की value जो है 5 by 4 है वो रख रहे हैं तो पहले स्टेलर सीरीज को में जो है वो याद होना चाहिए वो मिल जाएगी आपको book में देख लीजिए कि टेलर सीरीज का formula अबने नहीं लिखा है लेकिन जहां जहां पर हमारा पाइवे 4 नहीं जरा रहा है वहाँ पर एक कोई constant है तो उसी के बाउट हमें यहाँ पर expand करना है तो बस उसकी यहाँ पर पाइवे 4 है अब यहाँ पर एफेक्स की वैलू जो कि हमने कॉसेक्स मानी थी तो एक्स एफेक्स यह लो कॉसेक्स रगते हैं और फंक्शन की वैलू पाइवे 4 पर जो आई थी वो 1 बाइवे 2 रखते हैं पीछे अब हमने लिखी थी पिछले बेच पर और एक्स मैनस का पाइवे 4 इसी देखेक्स फर्स डेरिवेटिव की वैलू भी निकाली थी माइनस के 1 बाइवे 2 तो वो पीछा आप वीडियो करके देख सकते हैं मैनस बाइवे 4 और इसको हम लोग अगर कापी पर लगाते हों चलें साथ में तो ज्यादा बेतर है रोग रोग हमें रहीं देखे लिख रहे हैं आहां बहुति मैनस की ब्हार्ट रूट को और सीरेज के लिए 2,3 तरम काफी होते हैं यहां 5,4 टरम निकलना हैं इसलिए हम 4 वाले को इंकलूट दिOUT यह fáornी करने आप करने तो कर सकते हैं को इतने ज्यादा तो अच्छा है। realize क्फाइन हो रही तो हैं सीडीज देजए इतने काफी होते हैं सीडीकिक लिए लेकिन रहाँ एकर कंप्लिकेटिट बैसे तो answer आ चुका है series हो गया लेकिन अगर थोड़ा simple फार्में से बनाना चाहते हैं तो 1 by root 2 हर एक term में दिखाई बढ़ रहा था तो 1 by 2 जब हम यहां से common लेंगे तो 1 नचर आ रहा है second term में यह minus सुरू में कर दीजिए तो minus का और बैकेट में x minus का पाई वी 4 इसके बाद इस तर्म में भी minus आ रहा है तो सुरू में यह कर दीजिए minus और x minus पाई वी 4 का whole up square upon factorial 2 इस वाले term में भी minus आ रहा है और इस minus को भी सुरू में कर देंगे इस तर्म में साइध पिलस आ रहा है थर्ड वाला देख लेते हैं चेक कर दें थर्ड डेरिवेटिव जो है हमारा लोगों का पिलस में आया तो यह पिलस में ही है यह थर्ड वाला जो है पाई वे 4 पे वैलू प्लस है तो इसको सुधार करने यह plus का बन बाई रूट टू है और यह बन में रूट टू को बाहर ले लिया तो बचा हमारे पास एक्स मैनस का पाई वे 4 की पावर थिरी अपान फेक्टोरियल थिरी और एंस ओन प्लस एंस ओन की साइन अप कैसे भी होगा प्लस मैनस यह तर्म इंफाइन नंबर आफ टर्म की एक सीरीज होगी थैंक यू दावान अलम्द लिल्ही रब लालमें